गुड मॉर्निंग। अपन आज बात करते हैं Ladder, जो अपन ने काफ़ी सारा पार्ट्स कल पढ़ लिया था, उससे आगे अपन वार्ता अभी शुरू करते हैं किस प्रकार से Ladder को हैंडल कर सकते हैं। इसमें है Ladder के प्रकार, टाइप्स ऑफ Ladder, Ladder के प्रकार। देखो <clears throat> अग्निशमन सेवा में Ladder को अलग अलग भागों में बांटा गया है, उनको अलग अलग उपयोग के अनुसार उसको अलग अलग क्षेत्र के अंदर बांटा गया है। अब देखो Ladder किस प्रकार से अपन यूज करते हैं। टाइप ऑफ Ladder, Ladder के प्रकार। नंबर एक स्केल Ladder, नंबर दो स्केल Ladder, नंबर दो वुडन Ladder जो लकड़ी की बनी हुई रहती है, जो अभी फायर सर्विस में कम ही यूज़ किया क्योंकि इसका वजन भारी है। दूसरा है aluminium ladder, hook ladder, rope ladder, Smith ladder और टर्न टेबल Ladder और स्नॉर्कल Ladder. फायर सर्विस में Ladder का अति महत्वपूर्ण कार्य होता है क्योंकि चढ़ने के लिए, उतरने के लिए, पुल बनाने के लिए, एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए, तो फायर सर्विस में इस प्रकार की Ladder, जो ये स्क्रीनशॉट आप लेके अपनी कॉपी के अंदर बना लें, इसके ladder, wooden ladder, extension ladder, aluminium ladder, hook ladder, rope ladder, Smith ladder और टर्न टेबल Ladder और स्नॉर्कल Ladder. इस Ladder के द्वारा व्यक्ति या फायरमैन एक स्थान से दूसरे स्थान, दूसरे स्थान से तीसरे स्थान, पुल बनाने के लिए, बॉयलर की चिमनियों तक चढ़ने के लिए, बॉयलर से वापस उतरने के लिए, गहरे गड्ढों में जाने के लिए, तो इन इन Ladder का, इन इन सीढ़ियों का प्रयोग किया जाता है। इस सीढ़ियों के द्वारा फायरमैन आग <clears throat> बुझा भी सकता है और घायल व्यक्तियों को ला भी सकता है। इसके अंदर ऐसा सिस्टम रहता है। पहला आता है स्नॉर्कल Ladder. अब देखो स्केल Ladder पहला है स्केल स्केल Ladder और टोटल स्नॉर्कल Ladder सबसे महत्वपूर्ण Ladder है। वो सबसे पहले बात करते हैं स्केल Ladder. स्केल Ladder देखो इसकी लंबाई 4.5 से 6 मीटर होती है। ये इसकी लंबाई है, यहाँ से यहाँ तक लंबाई। ये प्रश्न पिछली डीएलबी राजस्थान पिछली भर्ती के अंदर ये पूछा था कि स्केल Ladder का उपयोग कहाँ होता है और कितनी हाइट तक होता है। तो इसमें 4.5 मीटर से 6 मीटर तक इस Ladder का उपयोग कर सकते हैं। ये 4.5 से लेकर 6 मीटर तक लंबी होती है। प्रथम तल के उपयोग के लिए ये सीढ़ी उपयोगी मानी जाती है। इस सीढ़ी के द्वारा प्रथम तल पहुंचने के लिए।
उपयोग। इसमें ये रबर शूज लगे होते रहते हैं, इसके भी रबर शूज से क्या होता है, Ladder अपन व्यक्ति चढ़ गया वापस Ladder खिसके नहीं, इसी कारण अपने को चेक करना होता है कि Ladder के रबर शू लगे हुए नहीं। यदि रबर शू नहीं है तो वो Ladder खराब Ladder के अंदर आती है। खराब को एक अलग Fire स्टेशन पर रजिस्टर होता है, उस रजिस्टर में इस Ladder को डाल दिया जाए कि हमारी ये इसके Ladder खराब हो गई है, इसको अलग रखा जाए और Fire फाइटिंग या आगजनी के दौरान इसको उपयोग नहीं किया जाए, तो वो भी रजिस्टर होता है। ये रबर शूज इसके, इसको बोलते हैं स्ट्रिंग और यह है राउंड, स्केल, स्ट्रिंग, राउंड। अब दोनों राउंड के ऊपर हमेशा व्यक्ति चढ़ते समय हमेशा राउंड को ही पकड़ना चाहिए, न कि स्ट्रिंग को। अब ग्रामीण क्षेत्रों में या अपन साड़ी को पकड़ते हैं तब स्ट्रिंग पकड़ते हैं, वो सरासर गलत है। अपने को ओनली फॉर स्ट्रिंग पकड़ कर की प्रथम मंजिल तक पहुंचने के लिए इस Ladder का प्रयोग कर सकते हैं। ये हो गया, ये स्ट्रिंग है 4.5 से 6 मीटर लंबाई। ये आप अति महत्वपूर्ण है, ये आप नोट कर लेना, जो भी मैंने बोला वो आप नोट कर लेना। ये देखो दोनों राउंड, राउंड यानी पाए, पाए जो पायदान अपन पैर रखते हैं वो पाए की बीच की लंबाई 30 mm होती है। इन दोनों पायों के बीच की दूरी, दोनों पायों के बीच की दूरी 30 mm होती है। अब देखो अपन ड्रिल के दौरान इसके Ladder का हर समय प्रैक्टिस करें ताकि क्या है इसके ऊपर कभी भी चढ़ना हो, आगजनी के दौरान चढ़ना हो तो आसानी से अपन चढ़ सकते हैं, बिना किसी झिझक से आसानी से ऊपर चढ़ सकते हैं। दूसरा आता है अपने wooden ladder, wooden truss ladder. इस Ladder का उपयोग Fire सर्विस में अब न के बराबर क्यों किया जाता है, क्योंकि इस Ladder का वजन 90 केजी तक होता है। वज, भारी वजन होने के कारण इस Ladder का उपयोग कम किया जाता है, परंतु अपने को जानकारी होना चाहिए। और इसमें दो पार्ट्स है, एक मुख्य भाग, एक विस्तारित भाग। मुख्य भाग वो होता है जो जमीन से टिका होता है, मानो कि यह है इसका मुख्य भाग है, मुख्य भाग, मुख्य, ये सीढ़ी का मुख्य भाग जो ऊपर तक जाता है, यह है विस्तारित भाग। मुख्य भाग एवं विस्तारित भाग। मुख्य भाग हमेशा जमीन से टिका रहता है और विस्तारित भाग ऊपर भवन तक, यहाँ तक, मानो कि यहाँ तक आने के लिए विस्तारित भाग यहाँ तक काम करता है और मुख्य भाग जमीन से नीचे टच रहता है। जमीन से टच रहने के बाद में वो काम करता है। अब देखो इनके भी अलग अलग पार्ट्स होते हैं, इनको भी अलग अलग पार्ट्स के अंदर इसके भी नीचे रबर शू लगे रहते हैं, जो आप सीढ़ी बना के उसके अंदर नोट कर लेना। रबर के शू, ये भाग हो गया मुख्य भाग, विस्तारित भाग, ये फाय राउंड, ये स्ट्रिंग, स्ट्रिंग इस घिरनी भी लगी रहती है, ठीक है। तो इस प्रकार से लंबी, इसकी लंबाई आप नोट कर लेना, लंबाई, लंबाई 6.5 मीटर। 6.5 मीटर क्या है कि एक हिस्से की लंबाई है, मुख्य भाग की लंबाई यहां से यहां तक की लंबाई है। देखिए अब यहां से यहां तक की लंबाई, यहां से यहां तक की लंबाई 6.5 मीटर होती है और इस दूसरे भाग की, विस्तारित भाग की भी लंबाई 6.5 मीटर होती है। मुख्य भाग की लंबाई 6.5 और विस्तारित भाग की भी लंबाई 6.5 होती है। जब इस Ladder को पूरा खोलते हैं तो ये 10.5 मीटर तक लंबी अपन खोल सकते हैं। 10.5 मीटर की हाइट तक इसको खोल सकते हैं, लगभग तीसरी मंजिल के आसपास तक ये पहुंच जाती है। और इसके दोनों पायों के बीच की दूरी 30 mm होती है, पिछली इसके Ladder की तरह हर Ladder की होती है। और इस दोनों स्ट्रिंग, मुख्य स्ट्रिंग की लंबाई होती है इसकी दोनों की, इसके और इसके बीच की लंबाई अति होती है, क्योंकि इसको 45 mm सेंटीमीटर की चौड़ाई और दूसरे भाग की 38, इसको 45 और इसकी 38, क्योंकि जो इसके अंदर रहती है वो बड़ी होने के कारण इसको अंदर फिट किया जा सकता है। फिट करने के बाद में इसको अब एक्सटेंशन रोप के द्वारा लंबी बढ़ाई जा सकती है। यह है। अब दूसरी है, अब ये देखो एल्यूमिनियम एक्सटेंशन Ladder, एल्यूमिनियम विस्तारित सीढ़ी। फायर सर्विस में एल्यूमिनियम एक्सटेंशन Ladder, एल्यूमिनियम विस्तारित सीढ़ी का उपयोग किया जाता है। देखिए एल्यूमिनियम फायर सर्विस में अत्यधिक मात्रा में बहुत ही उपयोगी मानी जाने वाली Ladder यही Ladder है जो आपके सामने है, ये दिख रही है एल्यूमिनियम एक्सटेंशन Ladder, एल्यूमिनियम विस्तारित सीढ़ी। अब इसके बारे में आप थोड़ा गौर से देखें, क्योंकि फायर सर्विस के अंदर सबसे ज़्यादा काम में आने वाली और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन उठने वाली Ladder एल्यूमिनियम एक्सटेंशन Ladder है। अब देखो एल्यूमिनियम एक्सटेंशन Ladder को यूज क्यों किया जाता है, पहले क्यों करने का मतलब है ये वजन में हल्की होती है और आसानी से इसको खोला जा सकता है। वजन में हल्की होने के कारण दो फायरमैन इसको उठा के दूसरे स्थान ले जा सकते हैं। भवन के ऊपर से ऊपर ले जाने के लिए तो इसमें दो व्यक्ति आराम से ले जा सकते हैं। यह वुडन Ladder की तरह ही होती है, परंतु ये वजन में हल्की होने के कारण इसको अत्यधिक मात्रा में उपयोग में लाया जाता है। अब देखो उसी तरह इसके भी ये रहे रबर शू, रबर शू, इसके ऊपर भी रबर के शू लगे रहते हैं, ठीक है। और ये भाग है इसका, ये स्ट्रिंग उसी तरह ये हो गए राउंड, राउंड यानी पाए। यहाँ पर शीर्ष घिरनी, शीर्ष घिरनी जो इसका पार्ट्स है। यहाँ पर पेंडुलम पावल, पेंडुलम पावल जो लॉक की तरह कार्य करता है। इसको सीढ़ी को विस्तारित करने के बाद में इसको लॉक लगा दे ताकि 35 फीट एक्सटेंशन Ladder आराम से यूज कर सकते हैं। अब देखो ये एक यहाँ तक ये रस्सा है जिसको बोलते हैं विस्तारित रोप, विस्तारित रोप। इसको विस्तारित रोप के द्वारा इसको लंबा कर सकते हैं, ऊंचा कर सकते हैं। ये रबर के सुई विस्तारित रोप हो गया, पेंडुलम पावल हो गया। ये भी इसकी राउंड की दूरी है, इसकी लंबाई आप नोट कर लो, वही है लंबाई जो आपको पहले बताया छः पॉइंट पाँच, ये मुख्य भाग की लंबाई, ठीक है, मुख्य भाग। और विस्तारित भाग की भी लंबाई ये है होती है, विस्तारित, विस्तारित भाग छः पॉइंट पाँच मीटर, जब पूरी खोलते हैं ये दस पॉइंट पाँच मीटर तक इसको लंबा खोल सकते हैं, दस पॉइंट पाँच मीटर तक इसको लंबा खोला जा सकता है। इसकी लंबाई ये है, विस्तारित रोप हो गया, ये रबर के शू हो गए, घिरनी होगी, पेंडुलम पावर हो गई, स्ट्रिंग हो गए। अब देखो इसके वर्णन आप खुद लिख लेना। शीर्ष घिरनी के काम है सीढ़ी को लंबी करने के लिए, रबर के शूज सीढ़ी को खिसकने नहीं देती है, पेंडुलम पावल है। या आप सब पॉइंट टू पॉइंट बना के उसके अंदर जो आपको मैंने बता दिए वो आप नोट कर लेना। इस मुख्य भाग की लंबाई है, विस्तारित भाग की लंबाई है, दोनों राउंड के बीच की दूरी ये होती है, दोनों राउंड के बीच की दूरी ये रहती है, पायों के बीच की तीस एम एम इनके बीच की दूरी रहती है। इन दूरी के द्वारा इसको यूज किया जा सकता है। इसमें देखिए मुख्य भाग, जो मुख्य भाग होता है उसकी लंबाई 45 एम एम और दूसरे वाला होता है विस्तारित उसकी छोटी होती है क्योंकि ये इसके अंदर फंसी होती है। तो ये मुख्य भाग, मुख्य भाग यहाँ लिख लो आप, मुख्य भाग 45 और इसकी होती है 30। इन दोनों की इस प्रकार से सीएम सेंटीमीटर के अंदर होती है। इस प्रकार से इसको एल्यूमिनियम एक्सटेंशन विस्तारित सीढ़ी को फायर सर्विस में अत्यधिक मात्रा में उपयोग किया जा सकता है, उपयोग में लिया जा सकता है। इस प्रकार से अपन काम करते हैं। आगे आती है, Hook ladder hook ladder hook ladder से किस प्रकार से अपन कार्य कर सकते हैं, हुक Ladder किस यूज करते हैं, कैसे करते हैं, यह सब अपन इस हुक Ladder का Ladder के अंदर बात करते हैं। अब देखो हुक Ladder इस प्रकार की Ladder रहती है, हुक Ladder. ये हुक हुक Ladder का काम है कहीं पर अपने देखो इसको ऊपर चढ़ना है, अपन नीचे खड़े हैं, ऊपर सीधे यहाँ से मानो कि रख के टंगा के इस प्रकार से देखो यह है दीवार, तो इसको नीचे से पकड़ के इस प्रकार ऊपर किया, यहाँ खींच के आराम से इसमें लगे रहते हैं, ऊपर हुक लगे रहते हैं, ये हुक की भांति है, दांते लगे रहते हैं। और यह एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम, एल्यूमिनियम मैग्नीशियम से यह बनी रहती है। ठीक, किससे बनी होती है? Aluminium magnesium. इसमें पायों के बीच की दूरी, ये दोनों पाए, पायों के बीच की दूरी 30 cm, 30 सेंटीमीटर, इसके दोनों पायों के बीच की दूरी 30 सेंटीमीटर होती है तथा इनमें आठ दांते बने होते हैं, इसमें आठ दांते दांते बने रहते हैं, आठ दांते अलग अलग दांते होते हैं, दो हो गए, इसके आठ दांते बने रहते हैं। कांटे का पतला हिस्सा सौ सौ एम एम का होता है, इसका जो लंबा होता है वो सौ इंच इतना लंबा होता है, जिसको अपन यूज़ कर सकते हैं कहीं भी चढ़ने के लिए। इस पर इसका लटका के यूज़ करने के लिए इस सीढ़ी को अत्यधिक उपयोगी माना जाता है। इस प्रकार यह हुक Ladder है, हुक की तरह रहती है, इसको लटकाया, आराम से काम किया, वापस उतार के फायर टेंडर के ऊपर डाल दिया। उसके बाद में आती है रोप Ladder. रोप यानी रस्सी, Ladder यानी Ladder, रस्सी के द्वारा। इसमें यह फायदा है कि रोप Ladder को अपन अत्यधिक मात्रा में, कितनी भी मात्रा में बनाओ, रस्सी को लंबा ले लिया, ये देखो इस प्रकार से बना के रख दिया, ये देखो ये राउंड हो गए, ये राउंड, ये राउंड, और ये स्ट्रिंग की तरह ये धागा रस्सी काम में ली हुई है, रस्सी जिससे कि स्ट्रिंग बनी हुई है, रस्सी से ये स्ट्रिंग बनी हुई है। इसको अपन ऊपर बांध दिया तो किसी भी आराम से सट सकते हैं, आराम से उतर सकते हैं, क्योंकि इसको अत्यधिक मात्रा में आवश्यक अनुसार बनाने के लिए इसको लंबी से लंबी वापस इनको अपन लपेट के छोटी से छोटी लपेट लिया, इसको लपेट लिया, इस प्रकार से सेट करके अपन काम में ले सकते हैं। लपेटने के बाद में रख दिया, कोई ज़्यादा ये स्थान नहीं घेरती है, खराब ज़्यादा नहीं होती है। इसकी लंबाई आप राउंड पायों की दूरी अपन आवश्यक अनुसार, आवश्यकता अनुसार भी सेट कर सकते हैं, ताकि आवश्यक अनुसार छोटी भी बना सकते हैं, इसको तीस बराबर भी बना सकते हैं। तो इसकी लंबाई होती है पंद्रह तीस, पैंतालीस, पंद्रह, तीस, पैंतालीस मीटर तक की ये लंबाई में बना सकते हैं, उपयोग में ले सकते हैं। यदि अपने ऐसा है कि अपन पंद्रह, तीस, पैंतालीस से क्यों बनाएं, दस भी बना सकते हैं, बीस भी बना सकते हैं, ऐसा कोई नहीं है, पर माप के अनुसार पंद्रह, तीस, पैंतालीस मीटर तक की ये होती है, जिसको इस अनुसार अपन काम में ले सकते हैं, यूज कर सकते हैं। यूज करने के बाद में इसको फोल्डिंग सिस्टम है, फोल्ड करके रख दिया। फोल्ड करके रखने के बाद में अपन दूसरी जगह ले जाने के लिए, आराम से करने के लिए, कोई भी अपन, आपने देखा ही होगा पेंट कलर वगैरह बड़े बड़े मकानों कलर वगैरह करते हैं, नीचे लटकती हुई व्यक्ति काम करते हैं, वो रोप Ladder का ही पार्ट है, वो उस तरह की Ladder ही रोप Ladder कहलाती है। अब ये Ladder घरों में लगी हुई रहती है, आपने देखा ही होगा, यहाँ से यहाँ पूरा, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ से चढ़ने के लिए इस Ladder का उपयोग कम फायर सर्विस में न के बराबर यूज होता है, क्योंकि इस प्रकार के Ladder काम आते नहीं है। ये ये Ladder ये है, नाम आप इसका नोट कर लेना है। ये T T L turn table ladder, ये फायर सर्विस में अत्यधिक मात्रा में, काफ़ी मात्रा में उपयोग में आती है, क्योंकि बड़े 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 इंडस्ट्रियलों के अंदर इसका यूज़ किया जाता है। बाकी नॉर्मल अपने बाड़मेर जैसे इलाकों में तो यूज़ कहाँ ये है ही नहीं गाड़ी। पर इस गाड़ी की विशेषता देखो, यहाँ से यहाँ तक एक पाइप लगा रहता है, पाइप, डिलीवरी होज पाइप, जिससे कि ये बुकेट है, बुकेट बुकेट बिल्डिंग के अंदर, मानो बिल्डिंग यहाँ है तो गाड़ी यहाँ खड़ी है, तो यहाँ से बुकेट यहाँ गया, यहाँ कोई घायल व्यक्ति है, गिरे हुए हैं, रो रहे हैं, कुछ भी है, तो यहाँ से सीधा खड़ा करके यहाँ ऊपर रख के इनको बुकेट में डाल के नीचे ला के ये खाली कर सकता है। इस प्रकार से खाली <coughs> करने के बाद टीटीएल Ladder का उपयोग होता है। ये यहाँ से यहाँ तक इतनी लंबी होती है, इसकी लंबाई अनुसार होती है गाड़ी की, जिससे कि यहाँ से यहाँ उठाना काम लेने के लिए, देखो इसके अंदर एक व्यक्ति भी और एक बुकेट के अंदर फायरमैन बैठ के इसको फायर फाइटिंग के दौरान उपयोग में ले सकता है। इस प्रकार से यूज इस टीटीएल टर्न टेबल Ladder का यूज किया जाता है। टीटीएल Ladder उपयोग में आती है, बड़े बड़े इंडस्ट्रियों के अंदर इसका टर्न टेबल Ladder का उपयोग किया जाता है। टीटीएल, टीटीएल नाम से ये फेमस है। टीटीएल, ये फुल फॉर्म कभी भी आ जाए, TTL turn table ladder, TTL turn table ladder. इसकी लंबाई वो गाड़ी के अनुसार ही बनती है, गाड़ियों के ऊपर ही ये सेट की जा सकती है। इसके अंदर बुकेट के अंदर फायरमैन ब्रांच लेके भी बैठ सकता है, जहां फायर फाइटिंग करनी है वहां कोई गाड़ी नहीं पहुंच पाती है, कहीं ऊपरी जगह पर जाने के लिए तो मानो कि यहाँ से कर दिया, वहाँ लंबा ये आगे का बुकेट खड़ा कर दिया, वहाँ से फायर फाइटिंग करके आग को बुझाया जा सकता है, आराम से आसानी से बुझा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती। इस प्रकार से यहाँ किया, ये मानो कि बिल्डिंग के अंदर आ गए तो यहाँ खड़ा करके, यहाँ कोई घायल व्यक्ति है तो उठा के नीचे ला सकते हैं। बाकी यहाँ फायर फाइटिंग करना है तो उस ब्रांच के द्वारा, short branch, long branch, revolving branch, किसी भी ब्रांच, जिस ब्रांच में जिस ब्रांच की आवश्यकता होती है उस ब्रांच के द्वारा फायरमैन वहाँ करके आग को आसानी से बुझा सकता है। स्नॉर्कल Ladder वही टीटीएल की तरह काम करती है, वही रूप है इसका। इनका भी बड़े बड़े इंडस्ट्रियलों के अंदर और जहां जनसंख्या अत्यधिक मात्रा में रहती है वहां इसका उपयोग किया जाता है। ज़्यादातर नॉर्मली ये टीटीएल की तरह ही कार्य करती है, उसके अनुरूप ही कार्य करती है। अब आता है Ladder का मानक प्रशिक्षण। Ladder का किस प्रकार से अपन मानक प्रशिक्षण कर सकते हैं। मानक प्रशिक्षण करने के लिए Ladder, अब देखो Ladder का मानक प्रशिक्षण, यह है आपका Ladder है, भवन है, भवन का आप अपन Ladder को खड़ा करते हैं। देखिए ये महत्वपूर्ण, अति महत्वपूर्ण पार्ट से ये हो गया भवन, ठीक है, भवन। उसके बाद में यहाँ अपन एक Ladder खड़ी कर देते हैं ये। अब देखो भवन, इसका प्रशिक्षण करना किस प्रकार से इसको उपयोग में कर सकते हैं। <clears throat> इसका प्रशिक्षण सप्ताह में दो बार या तीन बार सप्ताह में किया जाना चाहिए। सप्ताह में दो बार तीन बार इसका प्रशिक्षण कर सकते हैं। इसका प्रशिक्षण करने के लिए 70 केजी के तीन व्यक्तियों का भार, 70 केजी के, मानो कि 70 केजी के तीन व्यक्तियों का भार। अब देखिए तीन व्यक्तियों को एक साथ इस पे, इस पे, इस पे, इस पे चढ़ाते हैं। चढ़ाने के बाद Ladder, एल्यूमिनियम एक्सटेंशन Ladder नीचे की ओर झुकती है। झुकने के बाद में अत्यधिक तेजी से, अत्यधिक मात्रा में तेजी से इसको अपन हटाते हैं। मानो कि यहां तक यहां खड़ी है, अत्यधिक मात्रा में तेजी से हटाते हैं, इसको हटाया जा सकता है। अत्यधिक मात्रा में अपन हटाते हैं तो ये ये खींच लिया, इसको तेज तेजी से अपन हटाते हैं। तेजी से हटाने के बाद में ये है, यदि तीन व्यक्ति धीरे से नीचे कूद जाते हैं, नीचे उतर जाते हैं, तो क्या है, Ladder वही जो अपना पहले का रूप था वो रूप यदि धारण कर लेती है, उस रूप का यदि धारण कर लेती है तो Ladder सही है, वरना ये Ladder गलत है, इसको उपयोग में नहीं लिया जाना चाहिए। इस प्रकार से इसको टेस्ट करते हैं। देखो साप्ताहिक टेस्ट और सप्ताह में एक दो बार टेस्ट होना अति आवश्यक है, क्योंकि Ladder कभी भी खराबी कर सकती है, कभी भी फायरमैन की ज़िंदगी को बिगाड़ सकती है, इसको कर सकती है। तो इस प्रकार से इसका मानक प्रशिक्षण करना अति आवश्यक होता है। इस प्रकार से लेडी का Ladder का मानक प्रशिक्षण कर सकते हैं। उसके बाद विस्तारित लाइन का प्रशिक्षण। विस्तारित लाइन से मतलब है कि अब दो व्यक्तियों के भार के बराबर सत्तर सत्तर के जी, सत्तर सत्तर के जी के दो व्यक्ति, सत्तर प्लस सत्तर दो व्यक्ति। अब देखो ये Ladder है, इसका विस्तारित लाइन है। अब इस लाइन के सत्तर सत्तर व्यक्ति एक साथ यदि यहाँ पर खींचते हैं, खींचने के बाद में यदि इनको छोड़ते हैं, छोड़ने के बाद में ये न तो टूटे न जो अपने खिंचाव किया है उसका प्रभाव पड़े। प्रभाव नहीं पड़ने पर ये यथा इस सत्तर सत्तर व्यक्तियों को उपयोग में लेने के बाद में सीढ़ी यदि यथा यथा स्थिति, यथा स्थिति तात्पर्य है कि जिस स्थिति में Ladder पहले काम में आ रही थी, जिस स्थिति में वो रोप पहले काम में आ रहा था, वही रोप उसी तरह यदि काम में आता रहे तो यह Ladder अपने उपयोगी रहती है, कामदायक रहती है, कभी भी किसी को धोखा। यह प्रशिक्षण करना फायरमैन के लिए, फायर डिपार्टमेंट के लिए अत्यधिक आवश्यक होता है, क्योंकि यदि अपन किसी भी वस्तु का प्रशिक्षण परीक्षण नहीं करेंगे तो वो चीज कभी भी खराब हो सकती है, कभी भी। इसी तरह होजों का भी, हर वस्तु का फायर सर्विस में हर वस्तु का उनका परीक्षण करना अति आवश्यक है। इस प्रकार से अपन ने इस लाइन का प्रशिक्षण कर लिया, होज का प्रशिक्षण कर लिया, Ladder का प्रशिक्षण कर लिया, बीएसएड का प्रशिक्षण, ब्रीथिंग अपार्ट्स का प्रशिक्षण कर लिया। इस प्रकार से अपन समय समय पर यदि साप्ताहिक नियमा नियमावली के अनुसार इनको प्रशिक्षण किया जाए तो बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि वस्तु खराब होते ही अपने को पता चल जाए। Ladder Ladder के पार्ट्स बता दिए किस प्रकार से Ladder को यूज करते हैं, Ladder में कितने पार्ट्स होते हैं, Ladder कितने प्रकार की होती है, कितनी Ladder की किसकी लंबाई कितनी होती है, ये मैंने इस वीडियो के अंदर बताया, इस टॉपिक के अंदर बताया, जो आपने नोट कर लेना। इस एक विस्तारित कॉपी लेके आपको नोट करके इसका उपयोग कर सकते हैं, ताकि कभी भी अपन एक बार अपन यदि बराबर मात्रा में इसको यूज कर लेंगे, पढ़ लेंगे, तो क्या भविष्य में कभी भी अपन देखेंगे कि विस्तारित लाइन कैसे करते हैं, एल्यूमिनियम एक्सटेंशन Ladder क्या है, रोप Ladder क्या है, हुक Ladder क्या है, किस प्रकार से काम में आ सकती है। इसी तरह अपन उपयोग में करते हैं। अगला टॉपिक अपन अगले वीडियो में पढ़ेंगे, जिसमें अपने रहेगा फायर टेंडर, फायर के कितने टेंडर होते हैं, किस प्रकार से उपयोग में कर लेता है। ये दोनों वीडियो Ladder के बारे में था, जो आप विस्तार से नोट कर लेना। धन्यवाद, अगले वीडियो मिलते हैं।